सब्सक्राइब करें हमारे इस यूटूब चेनल को और साथ ही इस घंटी को भी दबाएं और पाएं हमारे वीडियो नमस्कार दोस्तों मैं मन्तोष अपने इस यूटूब चेनल में आप सभी दोस्तों का मैं स्वागत करता हूँ देखिए दोस्तों ये एक क्लेंपू है जिससे ये हमारा बोड आप लोग एक इस तरह से किसी भी टेबल में जैसा की देखिए नीचे एक सीसा है सीसा जो हमें माले जेकी खीचने में आसान रहता है नीचे जो है सक्त चीज चाहिए इसलिए हमने इस पे सीसा रखा है यहाँ पे आपको एक ये देखिए पटरी जैसा इसमें कभजा दो कशा गया है ताकि ये आपड डाउन करता रहे अब मे इसको पेटिंग कर रहा है तो देखिए ये जो है हमारा मेटर है हमारा बोड हो गया अब इसको हम इस पे कस्त देंगे देखिए जहां से हमारा मेटर सही से आ जाए उसके उसी तरह से हम कस्त देंगे कि कई जो हमारे सब्सक्राईबर है वो ये भी पूछते हैं कि किलेंपू किस तरह से कसा जाएगा इस बारे में भी आप बताएं अब देखिए इसको यहां पर रख दिया गया है जो हमारा मेटर है वो पूरी तरह से लंबा आना चाहिए इसा नहीं कि चाणवा आना चाहिए इधर दुसरा मेटर है और देखिये ये अब up-down जो है हमारा करने लएगा इस तरह से हम इसे रखेंगे अब हम चलिए देखते हैं कि इसका size कि इस तरह से लिया जाएगा काड का यह जो क्लेंपू है हमारा फीट कर दिया गया है अब हम इसका साइज लेते हैं काड का अब देखिए दोस्तों जैसा कि हम आपको नीचे दिखा रहा हैं यहाँ पे एक पट्टी लगा हुआ है और इसको हम इस मेटर से मैच करते हुए उसका साइज ले लेंगे जैसा क यह हमारा जो काड है वो बिलकुल बीचों बीच में आ जाना चाहिए अंदर में अगर यह यहाँ पे आ रहा है हमारे उंगली को आप लोग देखिएगा तो यहाँ पे आप लोग कुछ टेप हो गयरे लगा दीजिएगा ताकि माल लिजे कि हमारा निसान जो है वो बिलकु जो है यहाँ पे पट्टी लगा हुआ है इसके इधर में और यहाँ से अब हम इस पे यह हमारा जो साइज है वो बिलकुल परफेक्ट हो चुका है देखिए यह हमारा जो साइज है वो बिलकुल परफेक्ट आ चुका है यहाँ से हम काड रखेंगे और उसके बास से हम अब प्रिंट इसका तो देखिए दोस्तों जैसा कि इस पे हमारे मेटर पे एक कलर डाला जा चुका है अब आप लोग देखिए जब भी आप इस्टेपर चलाएंगे उसे पहले सवी डंग से धीगो लेंगे देखिए यहां पे अब देखिए यह हमारा जो काड है वो किस तरह से आया हुआ है हम आप लोग को यह दिखा देते हैं देखिए यहां पे लकीर आ रहा है तो यह इसमें आप एश्टेपर पे ध्यान रखिएगा यहां पे लकीर आ रहा है तो आप दिखा रहे हैं देखिए इसमें कई जगह जहां पे प्रभाल लिखा हुआ है या बिदाई लिखा हुआ है तो यह हमारा जो है इस टेपर की होजा से आ रहा है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इस टेपर को चेंज करेंगे देखिए जैसा कि अब जहां पे लखीर आ रहा है वहां पे हमारा कलर छूट जा रहा है तो इसके लिए अब हम दूसरा मान अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा मेटर पे अकर लखी राए तो उसमें प्रोब्लम आ सकता है अब हम देखते हैं इसका मेटर तो देखिए ये जो हमारा मेटर है अब बिल्कुल एस पॉस्ट आने लगा है यहाँ पे प्रभा लिखा हुआ है वो भी सही है यहाँ पे बिरें पेंदर कुमार और सारे जो हमारे मालीजे की लेटर है वो बिल्कुल सही सलामत आ रहे हैं तो इस बात का आप लोग सही ढंग से ध्यान दिजेगा कि अगर हमारे एस स्क्रीन पे लकीरे आ रही है तो ओ लकीरे आपके इस्टेपर में एसकेच होने की ओजा से आता है तो वह से जो हमारा सियाही है इंक है वो छुट जाता है और छुटने की ओजा से वहां पे जो हमारा लेटर है जो अक्षर है वो नहीं आपाएगा तो इस बात का आप लोग खास ध्यान रखिएगा कि माल लिजे कि हमारा अगर एस्टेपर पे लखीर आ रहा है तो उसे हमें चेंज करना पड़ा और यहां पे देखिए यहां पे बिल्कुल आ नहीं रहा था इसका मतलब ये था कि माल लिजे कि जो लाकीर है उसके नीचे से माल लिजे कि हमारा जो इंक है वो छूट जा रहा था, अब हम एक और कार्ड जो दूसरा एस्टेपर है, जो नया एस्टेपर हमने लिया है उस पे देख लेते हैं तो देखिए यहाँ पे बिरेंदर की जगा जो स्वर्गिये मदन परसाद है बिल्कुल किलियर है यहां पे प्रभा भी बिल्कुल किलियर है और विदाई भी किलियर है तो आप लोग इस बात का खास तोर से ध्यान रखेगा कि एस टेपर के वोज़ास से भी जो आमारा मालेजे की मेटर है वो सई डंग से नहीं आपाए है तो चलिए दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हम इसमें क्लेंपू हो गहारे किस तरह से फिटिंग करते हैं साइज किस तरह से लेते हैं और एस टेपर का भी बाई चांस इसमें हमारा प्रोब्लम मिल गया वो इस टेपर गलत लग गया था और आप लोग के अगर आ रहा है थोड़ा सा आ रहा होगा तो आप अगर थोड़ा प्रेस करके चला देंगे तो उसमें किसी परकार की कोई प्रोब्लम नहीं आएगा मगर ज्यादा अगर लाइनिंग उसमें आता होगा तो वहां का जो लेटर है वो प्रिंट नहीं होगा तो आप लोग इस ब